ताल्लुकात एक दूसरे की दुश्मनी के हैं। जब मजीद तहकीक की तो पता चला हर साल ये ग्रुप ले लेके जाते थे तीस तीस चालीस चालीस का। अरमा हीरो बनकर लाखों में तकरीरें करते थे। और वहाँ पर इनका क्या गठजोड़ है? पता चला रायमन से सौ करोड़ रुपये से ज़्यादा इनका हेर फेर आना जाना होता रहा। अब मजीद तफ्तीश उन्होंने वहाँ की हुकूमत ने लिखा कि ये क्या है? वहाँ भी इन बनियों ने यह किया था। गरीब लोगों के बेवा है, यतीम है, दीनदार है कि भाई हम ऐसा बिज़नेस में लगा रहे हैं जो शरीयत के मुताबिक है, सही मुनाफा मिलेगा। यही बनिया शूरा, हरामखोर। तो इन इन बनिया शूरा ने सबसे बड़ा स्कैंडल, कई खरब, अरब नहीं, हज़ार अरब के खरब होता है। कई खरब का इन्होंने गरीबों का माल लूट के आपस में तकसीम करके खा गए। आ रहा वो मसला अभी लग रहा है, वहाँ भी पचास साठ का नोटिस आ चुके हैं। इंशाअल्लाह ये जितने भी रिश्वतखोर हैं और जितने भी हराम खोर हैं, उम्मीद है कि मौजूदा हुकूमत इनको, इनके, इनका गला पकड़ेगी। इन पर भी नोटिस आने शुरू हो गए हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पर भी सूरत हाल ही है कि ये जो हराम खोर आलमी शूरा है, इसके, इसको, इसकी हकीकत इनके सामने आ गई है। अब वहाँ पहले बारह, फिर चौबीस, फिर चालीस मुख्तलिफ़ शहरों में शब जुमा शुरू हो गई है। डायरेक्ट निज़ामुद्दीन से वो अब मशवरे ले रहे हैं, हज़रत जी के हुक्म पर चल रहे हैं और बढ़ता चला जा रहा है। इसी तरह हिंदुस्तान में इन्होंने यह किया कि सैकड़ों करोड़ रुपये खर्च कर रहे हैं ये मौलाना साद को हटाने के लिए। ये दुनिया भर के बनियों को इन्होंने कहा कि बस अब निज़ामुद्दीन गुजराती बनियों का हो जाएगा, काम भी तुम्हारा हो जाएगा, हम इन मौलाना इलियास के खानदानी को अलग कर देंगे। अब हुआ ये कि मौलाना साद पर इल्ज़ाम, वो जो तफ्तीशी पुलिस है वो बताते हैं कि भाई हमें हमें क्या लेना आपसे क्या दुश्मनी है। वो तो आपको लोग आकर जो पुलिस स्टेशन है ये बनिए जाकर उनके लोगों को खरीदते हैं। ऊपर तक गलत खबरें कि मौलाना साद का जो वो है बागीचा जो उनके शामली या कांधला में है, उसमें बड़ी इन्होंने तामीरात की है, महलात बनाए हैं, ये है, बड़ा पैसा वहाँ पर है। अब पुलिस तफ्तीश करने लिए पहुँची तो पता चला कि वहाँ तो मौलाना साद के नाम का कुछ है ही नहीं। वहाँ तो मौलाना इजहार जो मौलाना साद के दामत बरकातुम का सुसर थे रहमतुल्लाह अलैह, तो उनका जो हिस्सा था वो उन्होंने अपनी बेटिया ने मौलाना साद की बीवी को दे दिया था।
अब इन्होंने कहा कि इनके पास तो बड़ी कीमती गाड़ी है, कहाँ से आता है पैसा? जब तफ्तीश की तो पता चला कि बहुत सारे ताजिर जिनका करोड़ों का सौ सौ दो दो करोड़ का हेर फेर होता है, यानी तिजारत बिज़नेस में पैसा लगता है उनका, उन्होंने अपनी कीमती गाड़ी अल्लाह के लिए वक्फ की है कि दीन के काम आई है। मौलाना साहब के नाम है ही नहीं वो। अब का इनके यहाँ निज़ामुद्दीन में करोड़ों बॉन्ड है, करोड़ों डॉलर हैं, बड़े पैसे आ रहे हैं। अब वहाँ तफ्तीश की तो सिर्फ़ पाँच हज़ार रुपये निकले। और चौदह साल तक की पूरी तफ्तीश की तो जो हिसाब किताब में एक आध लाख का फ़र्क है, इसलिए कि जो रोज़ाना की चीज़ होती है, चाय की पत्ती लाना, शक्कर लाना, ये लाना, वो लाना, हाँ? और वहाँ पर निकले पाँच हज़ार रुपये और तकरीबन ढाई हज़ार रियाल। हज़रत जी मौलाना साद अहमद बरकत के हमशीरा जो है, अब इंतकाल फरमाया अल्लाह दर्जात फरमाया, आला दर्जात और जन्नतुल फिरदौस में जगह तक फरमाया। तो वो सऊदिया में ब्याही गई थी, मदरसा सौलिसिया के मौलाना शमीम साहब के बेटे के निकाह में। तो उनको कैंसर हो गया तो उनका इलाज चल रहा था, उसके लिए वो पैसे थे। अब वो सारे हुक्काम हैरान है, कितने बड़े बड़े इल्ज़ाम थे, देखा कुछ भी नहीं। अब इनकी कमबख्ती आई हुई है कि भाई तुम्हारा पड़ोस से क्या ताल्लुक है। मौलाना इब्राहिम साहब तो पहले दिन ये कह दिया उन्होंने, भाई मैं बरी ज़िम्मा हूँ, बरात का इजहार करता हूँ आलम शूरा से, मेरा इससे कोई ताल्लुक नहीं और मैं अपनी ज़िंदगी बाकी अपने गाँव देवला में रहूँगा, मैं जो पढ़ाऊँगा पढ़ूँगा दीन की बातें करूँगा, मेरा इस शूरा उरा से कोई लेना देना नहीं। लेकिन असल सरगना तो मौलाना अहमद लाट है। ये सारा गोरख धंधा और सारा सबियत का जाल उन्होंने बुना था। अब इनके पास आया तो ये अपने नखरे दिखाने लगे। पुलिस ने कहा कि देखो तुम अपनी तकरीर मत करो, जो पूछा जाए उसका जवाब दो। ये सबके पास गए फिर, ये पूरी पूरी टीम अब सबके पीछे। अब वो आपस में उनकी खबरें नहीं पहुँच रही है कि हम बड़ी मुसीबत में आ गए, किसी के जबान से निकल कर हमारा मरकज निज़ामुद्दीन नहीं पाकिस्तान है, हमारे सारे अकाबिर वहाँ के हैं, उन्हीं के इशारों पर हम काम करते हैं और वो ही हमारे बड़े हैं। अब जिस तरह कुरान में है ना कि शैतान को लोग कहेंगे इसने गलत काम करा है, शैतान कहेगा मैंने कोई जबर जबरन जबर जबर किया था मैंने, तुमने अपनी मर्जी से किया। जो ताबे है और जो मतबू है उनका भी कुरान में जगह जगह तज़किरा है कि अल्लाह जो हमारे जो सरगना है, लीडर हैं, जो बड़े हैं, या अल्लाह उनको डबल अजाब दो, इनके कहने पर हमने गलत काम किए थे। वो ये कहेंगे तुमने अपनी मर्जी से किए थे, अल्लाह कहेंगे तुम दोनों को डबल, आलमी शूरा को भी उसके मानने वालों को भी। तो मैं अर्ज कर रहा था कि अब ये गिरफ्त में आ गया और चलता रहेगा मसला, जिंदगी भर चलेगा, नस्लों तक चलेगा।
कि भाई तुम वहाँ जाकर हीरो बनकर क्या क्या हरकतें और वहाँ पर भी जो बही खाता उनका खुल चुका है और नोटिस मिल रहे हैं और सैकड़ों को मिलेंगे अभी, जिन्होंने मुल्लत के, उम्मत के माल को हाँ जो है वो उसमें शरीयत के नाम से कि नफ़ा देंगे और इस तरह पर इतना बड़ा स्कंडल किया वहाँ पर और इन्होंने यहाँ पर किया। तो बहरहाल पहले मसला तो माल का चला, अब दूसरी चीज़ें आ गई है कि भला अब अब हर एक को लिख कर देना पड़ेगा इस टाइम पेपर पर कि हमारा कोई ताल्लुक नहीं उन लोगों के साथ। ना कभी जाएँगे, ना फ़ोन करेंगे, ना मिलेंगे। और आइंदा से बड़ी उसमें है हम हम बारात का ऐलान करते हैं आलमी शूरा से। और अभी देखिए, जब पकड़ धकड़ होती है ना तो हर आदमी अपनी जान बचाता है। ये जो चीलिया कौम है, मौलाना उमर साहब, पालनपुरी दामद बरकात की रहमतुल्लाह की, ये तो साफ़ करेंगे भाई, ये तो ये दो भरोस के हैं, इन्हीं को अंदर करो। आलमी शुरा को हमारा उस्मान काको से संभाल लेगा। उधर ये इस्माइल गोधर भी है, इसको मैं साठ साल से जानता हूँ। ये जो जिला पंचमहल है इसका, साथ में दाहोद जिला है, अहमदाबाद तक, इसने किसी आदमी को उभरने नहीं दिया। हालाँकि इस ना इसको बेचारे को बोलते आता है, ना कोई इल्म कोई इसके पास वो है। अब इसके इसके लोग कहते हैं, नहीं, हमारा इस्माइल गोधरा संभाल लेगा आलम शूरा को, इनको तो अंदर जाए तो ही अच्छा। और जो बड़े बड़े मालदार पकड़े हुए थे मौलाना अहमद लाट ने, ये फारूक सबसे बड़ा बेंगलोर का, और उसकी कौम जो चमड़ों का अरबों अरबों कारोबार था मद्रास में, बेंगलोर में, वो भी बड़ी उससे कि भाई हमारे इनसे कोई लेना देना नहीं, हम ये तो हम Tabligh का काबिर बुज़ुर्ग समझ के उनके पास आते थे, और ये जो कहते थे हम करते थे, उनसे पूछो उनका क्या ताल्लुक है वहाँ से, और क्या करने के लिए आते जाते थे वहाँ पर वो। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने गिरफ्त उनकी सख्त होती जाएगी, आप देखेंगे। इसलिए कि अल्लाह के दीन के साथ इन्होंने फराड किया है, इन्होंने दावत के काम को नुकसान पहुँचाया है, इन्होंने अपनी कौम की असबियत जाहिलियत दाखिल की है। तो मैं अर्ज कर रहा था कि ये जो एक मसला चल रहा है, इंशाअल्लाह निज़ामुद्दीन आप देखेंगे। और देखिए अकबर इलाहाबादी का शेर है, अल्लाह की राह अब तक है खुली, आसार और निशान सब कायम हैं, अल्लाह के बंदों ने लेकर उस राह पर चलना छोड़ दिया। अल्लाह ने हज़रत जी मौलाना इलियास रहमतुल्लाह के ज़रिए से रास्ता खोल दिया, रहनुमाई फरमा दी। अब जिसको चाहे, अभी की बात है, यहाँ पर बेथनल ग्रीन है डेढ़ किलोमीटर, वहाँ पर सोमालिया की एक जमात आई, मुफ्ती उमर गए मिलने के लिए, पाँच छह आदमी थे। भाई जमातें तो बने यहाँ पर, जो ड्यूसबरी के जो मरकज उन्होंने कहा भाई अभी तो घर में तालीम करो और ये दूसरे काम अभी इज्तिमाई सारे बंद हैं। तो इन्होंने कहा कब तक बंद रहेंगे, कोई मुद्दत होनी चाहिए।
हम तो डायरेक्ट निज़ामुद्दीन से हज़रत हज़रत जी दामत बरकात तुमको जो बयान आते हैं, जो हिदायत हैं, उससे हम रहनुमाई ले रहे हैं। उन्होंने कहा हमारा सोमालिया में ज़्यादातर रायबन के थे, हिंदुस्तान के भी थे, कई सौ आदमी उनको पकड़ के कोरोना की वजह से वापस भेज दिया। अब क्या करें हम, रास्ता तो अल्लाह ने हम पर खोल दिया। अब वहां पर खूब जमातें चल रही हैं और यहाँ से पूरे यूरोपियन की जमातें जा रही हैं। हर हफ्ते तीन तीन दिन की आधा दर्जन एक दर्जन जमातें निकल रही हैं। वो उलमा जो Tabligh नहीं लगे थे वो भी लग रहे हैं। अब सोमालिया जिनमें सिफात होगी और जो अल्लाह के लिए करेंगे, अल्लाह के नज़दीक कोई गोरा काला मशरिक मगरिब इंडियन पाकिस्तान कोई कैद नहीं है। इस तरह सूडान में, अभी मलेशिया में बेशुमार यानी छोटे जोड़ में सत्तर सत्तर हजार जमा हो रहे हैं और हजारों जमातें निकल रही है, मकामी तौर पर निकल रही है बाहर के लिए भी। तो एक रास्ता खोल दिया अल्लाह ने और उस रास्ते को हज़रत जी दामत बरकातुम को हम ये अर्ज करेंगे, बस ये देखना कि सहाबा के तरीके से चलना है हमें। हमारा तो नारा, मुझे जो जानते हैं पच्चीस साल से, मेरा नारा ये है कि हमें अकाबिर वाला दीन नहीं चाहिए, हुजूर और सहाबा वाला दीन चाहिए। वो असल है, वो असल है, पहले दिन से वही असल है। और हर दौर के लोगों ने कुरान सुन्नत सीरत सहाबा ही को असल समझा है। दीन के नाम पर जो हो रहा, जो सही करेंगे अल्लाह को अजर पाएंगे, जो दीन के नाम पर गड़बड़ करेंगे खुद ही पकड़े जाएंगे। अब देवबंद का ये हाल है। यहाँ पर दोस्त आते हैं, अभी मौलाना रफ़ीक जो हमारे इमाम हैं मरकज़ के, वो आए, इससे पहले शमसुल हक शमसुद्दीन साहब आए जो, उन्होंने सुना कि बांग्लादेश में ये हाल है कि वहाँ अगर हम जमात में जाएं, ये सारे मौलवी आ जाते हैं हमें बहस करने के लिए, तुम गलत हो, देवबंद का ये फतवा है। मौलाना साहब, यानी इन जो अल्लाह इन पर रहम करें बंगाल बांग्लादेश के मौलवियों पर, देवबंद का फतवा ये कुरान हदीस कोई चीज़ नहीं है, हुजूर सहाबा की ज़िंदगी कोई चीज़, फतवा क्या आ गया। मौलाना रशद मदनी दामत बरकातुहुम ने या देवबंद के किसी मोहतमिम वगैरह ने पहले उन्होंने रुजू कर लिया सारे फतवों से। अब ये खुद मौलाना अरशद मदनी दामत बरकातुहुम जा रहे हैं मौलाना साहब के पास और उन जमातों को केस लड़ रहे हैं जो फंसी हुई हैं, और पूरा ताउन देवबंद भी दे रहा है और हिमायत कर रहे हैं, ये हमारे हैं, देवबंदी हैं। लेकिन गलती ये हुई कि उन्होंने वो फतवा, कुछ शरीर लोग हर जगह होते हैं, देवबंद में भी हैं, उन्होंने फतवा वेबसाइट से नहीं हटाया। अब वो बांग्लादेश में जो भी जाता है वो कहते हैं मौलाना इन बंगाली मौलवियों को हिदायत दे अल्लाह। वहां इतना ज्यादा खराफात फैल रही है, बेहयाई, मगरिबियत, हम जिन्स परस्ती।
शराब और क्या क्या। यही नहीं, अब तो कादियानत भी अपना काम कर रही है। मिशनरियाँ कितने लोगों को ईसाई रोज़ाना बना रही है। सारी गलत दावतें वहाँ चल रही है, गामदी की भी चल रही है, इनकार हदीस की भी चल रही है। लेकिन ये जो जहल मौलवी है बांग्लादेश के, इनके नज़दीक मुनकर क्या है? सिर्फ़ Tablighi जमात, बाकी कोई मुनकर नहीं। और अगर इन देवबंद के लोगों को पूछो, ये कहेंगे भाई हम मानते हैं कि मौलाना साद सही हैं और सही काम कर रहे हैं, हम उनके साथ हैं, ये है। भाई हटाओ वो गलत जो फतवा वो है। कहने देवबंद का मकाम इतना ऊँचा है और देवबंद की शान इतनी बड़ी है कि अगर हम रुजू किया तो हमारे वकार पर, तुम्हारा वकार तो पहले ही खत्म हो चुका है, क्या वकार बाकी रह गया तुम्हारा? हक की तरफ़ रुजू करने से कोई वकार कम होता है या वकार बढ़ता है? सारे अइम्मा मुज्तहिदीन हज़रत थानवी रहमतुल्लाह का पूरा रुजू बीसों जगह रुजू किया, तो गलत गलती का एहसास हो गया रुजू करने से कि ये, ये, ये भी जाहलियत है, असबियत है कि कलम से निकल गई, अब हक वाज होगा फिर भी उस पर डटे रहो। तो मर्ज कर रहा था ये जो कुछ हो रहा है अल्लाह ताला देख रहा है, हम तो दुआ आफियत की करते हैं, अल्लाह आफियत से दो बार हमें ले आए सहाबा के रास्ते पर और उस रास्ते पर कि हम कल हज़रत महदी अलैहिस्सलाम के साथ ही बन सकें।